हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर आप सबका Scatter Knowledge में स्वागत है। हम इस चैनल में आपको gk के क्वेश्चन और कॉम्पिटिटिव math की तैयारी कराते हैं। आज आपको पढ़ाने वाले हैं प्रैक्टिस सेट 2, जो कि टेट, CTET और बहुत से competitive exams के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट math के क्वेश्चन होंगे। फर्स्ट सेट हम आपको करा चुके हैं, उसकी भी लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं प्रैक्टिस सेट 2। इसमें कुछ क्वेश्चन हमको गिवन है, इसमें 30 क्वेश्चन है इस सेट में। हम आपको इस क्लास में 15 क्वेश्चन करवाएंगे और सेकंड क्लास में नेक्स्ट को जो 15 क्वेश्चन होंगे वो करवाएंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि ये गिवन है point zero zero four into point zero zero four minus point zero zero three into point zero zero three का मान बताना है। तो आप इसमें देखिएगा, इसको ए मान लीजिएगा तो ये ए स्क्वायर हो जाएगा, माइनस इसको बी मान लीजिएगा तो ये बी स्क्वायर हो जाएगा। तो A square minus B square का रिलेशन लगा करके हम इसको सॉल्व कर लेंगे। A square minus B square का रिलेशन होता है एक बार एडिशन कर देना और एक बार सब्ट्रैक्शन कर देना। जैसे हमारे पास A is equal to zero point zero zero four और B is equal to zero point zero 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 three. तो जब फार्मूला हमने कहा A square minus B square का यूज करेंगे तो इसे लिख सकते हैं A plus B into A minus B. एक बार इनका एडिशन करना और एक बार सब्ट्रैक्शन करना। जब एडिशन करेंगे तो ये हो जाएगा zero point zero zero four three और सब्ट्रैक्शन करेंगे तो ये हो जाएगा zero point zero zero thirty seven. Addition करेंगे तो ये पॉइंट फोर थ्री आएगा और सब्ट्रैक्शन करेंगे तो पॉइंट सेवन थ्री आएगा। इस प्रकार से जब ए इक्वल टू ए और बी इक्वल टू ए मानेंगे तो A square minus B square का रिलेशन होता है A plus B into A minus B. तो ए प्लस बी इनका एडिशन और सब्ट्रैक्शन कर दिया। अब देखिएगा इनको सॉल्व करना है, इनका मल्टीप्लाई करना है हमको। तो मल्टीप्लाई करने के लिए हम दो तरीके से, एक तो जो ट्रेडिशनल मेथड है वैसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या आप ये देखिएगा कि हम एक तरीके से ये मान के चल रहे हैं कि हमको 43 और 37 का मल्टीप्लाई करना है। तो आप देखिएगा इन दोनों के जो बीच का नंबर है वो 40 है, नंबर इनके बीच का 40 है। तो हम क्या करें, 40 का स्क्वायर क्या होता है 1600 हो जाएगा, माइनस इनका डिफरेंस दोनों से 3 है तो 3 का स्क्वायर कर देंगे 9, इसमें से 9 कम कर दिए, ये बचेगा आपका 1591। मल्टीप्लाई हो गया। बहुत से तरीके हैं मल्टीप्लाई करने के। और यहाँ पॉइंट के बाद आएंगे 8 डिजिट, क्योंकि 4 यहाँ पर है 4 यहाँ पर, तो 8 डिजिट हो जाएंगे। पॉइंट के बाद 4 ये है तो 4 जीरो बढ़ाने पड़ेंगे, 1591। अब देखिएगा इसमें अगर हम पॉइंट हटाना चाहेंगे तो अपॉन में 8 जीरो आएंगे। अब ऐसा कोई अगर आपका ऑप्शन है तो वो सही हो जाएगा। इसमें पहला ऑप्शन है कि 1591 और यहाँ पर देखिएगा इसमें 8 जीरो है अपॉन में, तो फर्स्ट ऑप्शन ए सही होगा।
सेकेंड क्वेश्चन इसका है कि ये हमको कुछ नंबर गिवन है, चार नंबर गिवन है और पावर में 485 है। आपको ये बताना है जब इनका मल्टीप्लाई करके सॉल्व करेंगे तो यूनिट प्लेस पे कौन सा डिजिट आएगा। अब देखिएगा इनमें एक नंबर ये 730 ऐसा है कि इसके लास्ट में यूनिट प्लेस पे जीरो है। अब आप इसमें किसी भी संख्या का मल्टीप्लाई करिए, हमेशा यूनिट प्लेस पे जीरो ही रहेगा, तो ऑप्शन इसका सी सही होगा। ऐसी स्थिति में पावर की कोई वैल्यू नहीं होती, पावर आप कितनी भी कर दीजिएगा, अगर यूनिट प्लेस पे जीरो है तो वो यूनिट प्लेस वाला जीरो कभी भी खत्म नहीं किया जा सकता। हमेशा मल्टीप्लाई में यूनिट जो प्रोडक्ट होगा उसका यूनिट प्लेस पे हमेशा जीरो ही आएगा। अगर यहाँ पर जीरो ना होकर कोई अदर डिजिट होता तब हम इस पावर का यूज करते जो 485 है। तो पावर को हम फोर से डिवाइड किया करते हैं, पावर को हम फोर से डिवाइड करते हैं। जैसे पावर गिवन है हमें 485, आप इसे फोर से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा वन टू वन और वन रिमाइंडर बचेगा, यानी वन अपॉन फोर। जब वन रिमाइंडर बचेगा तो इसका मतलब है जब इसके यूनिट प्लेस पे तो वन आता, अगर ये जीरो नहीं होता तो। अगला क्वेश्चन है, किसी संख्या का 45 परसेंट एक सौ पैंतीस है तो संख्या है क्या? आप निकाल लीजिए तुरंत ही, कोई भी नंबर ले लीजिएगा उसका 45 परसेंट निकाल लीजिएगा। मान लीजिए कोई नंबर हमारे पास x है, x into forty five upon hundred is equal to one hundred thirty five. पैंतालीस तिया एक सौ पैंतीस होते, सौ का गुणा हो जाएगा जाके उधर, तो ये तीन सौ आ गया। वो नंबर तीन सौ है जिसका पैंतालीस परसेंट एक सौ पैंतीस है, तो इसका आंसर होगा थ्री हंड्रेड। अगला एक क्वेश्चन ऐसा है जिसको हमें मतलब सिंप्लीफाई करना है, वन प्लस टू डिवाइडेड बाई फिर ये ब्रैकेट में, तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए बोर्ड मास के नियम का प्रयोग करते हैं। बोर्ड मास से मतलब होता है bracket off, division, multiplication, addition and subtraction. तो सबसे पहले ब्रैकेट ऑफ करेंगे और ब्रैकेट ऑफ भी कौन सा करेंगे, इसमें दो ही ब्रैकेट हैं तो अंदर वाला ब्रैकेट हम ऑफ करते हुए हटाते हुए आएंगे। देखिएगा कैसे होगा। क्वेश्चन हमारे पास one plus two divided by one plus two divided by और ये ब्रैकेट में one plus one upon three bracket close, ये क्वेश्चन इस प्रकार से है। अब देखिएगा कैसे सॉल्व होता है, one plus two divided by one plus two divided by और ये जब सॉल्व करेंगे फ्रैक्शन तो ये हो जाएगी फोर अपॉन थ्री। ये एक ब्रैकेट जो इस स्मॉल ब्रैकेट होता है वो मतलब रिमूव हो गया। वन प्लस टू डिवाइडेड बाई और वन प्लस टू डिवीजन के साइन को मल्टीप्लाई कर दीजिएगा और इस फ्रैक्शन का रेसिप्रोकल कर दीजिएगा। इस प्रकार से इनका डिवीजन हुआ करता है। ये इससे टू टाइम्स कैंसिल हो जाएगी। अब नई फ्रैक्शन बन जाएगी one plus two plus one plus three upon two. आप इन्हें भी सॉल्व करेंगे तो एलसीएम यहाँ लेंगे टू आ जाएगा, टू और थ्री फाइव, यानी वन प्लस टू डिवीजन का साइन और ये हो जाएगा फाइव अपॉन टू। एक बार फिर देखिएगा one plus two, one plus two, इस डिवीजन साइन को कर देंगे मल्टीप्लाई और इसका कर देंगे reciprocal two upon five. One plus इनका मल्टीप्लाई करेंगे टू टू या फोर अपॉन फाइव, सॉल्व करेंगे तो एलसीएम लेंगे फाइव, यहाँ आ जाएंगे फाइव फोर नाइन, यानी नाइन अपॉन फाइव इसका जवाब आ जाएगा। इस प्रकार से इसका सिंप्लीफिकेशन किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पी ए और पी बी, ये कोई सर्किल है जिसका सेंटर ओ है और कोई पी बाहर, सर्किल से बाहर कोई पॉइंट है, उससे पी और पी बी स्पर्श रेखाएं खींची गई हैं। तो जो ओ ए पी बी एक क्वाड्रिलेटरल या चतुर्भुज बनता है तो उसका नाम क्या होगा वो पूछा गया। देखिएगा कैसे है, जैसे ये कोई सर्किल है और यहाँ पर कोई पॉइंट बाई एक्सटीरियर पॉइंट पी है, ये पॉइंट से यहाँ पर एक हमने स्पर्श रेखा खींच दी और एक स्पर्श रेखा इस प्रकार से ये जा रही है, ये बी है और ये ए है, ये सेंटर, सेंटर से इनको ज्वाइन कर देंगे, ये हमेशा परपेंडिकुलर होती है यहाँ पर। अब ये देखिएगा जो डायग्राम बना है उसका नाम बताना है, ओ ए पी बी। तो इसमें जो ऑप्शन दिए गए उनके अनुसार हम चलेंगे। ऑप्शन हमको गिवन है कि ये एक आयत होगा, एक चतुर्भुज होगा, वर्ग होगा। तो आयत तो है नहीं, आमने सामने की साइड है, इक्वल और पैरेलल नहीं है। सम चतुर्भुज का मतलब है चारों साइड है, इक्वल और पैरेलल होनी चाहिए, वो भी नहीं है। वर्ग में सभी भुजाएं इक्वल होनी चाहिए और कॉर्नर एंगल 90 डिग्री होनी चाहिए, ऐसा भी नहीं है। तो एक ही ऑप्शन बचता है जो कि डी है, एक वृत्तीय होंगे। संख्या में पाँच के दोनों मानों के स्थानीय मान बताने, तो पहला पाँच का स्थानीय मान फाइव थाउजेंड, दूसरे का पचास है। फाइव थाउजेंड से पचास आप खर्च कर दिए, आपके पास बचेंगे चार हज़ार नौ सौ पचास रुपये। अगली एक फ्रैक्शन गिवन है जिसमें हमको ये बताना सबसे बड़ी फ्रैक्शन कौन सी होगी। तो इनमें सभी में एक कॉमन सी चीज़ है कि seven upon twelve, eleven upon sixteen और ट्वेल्व अपॉन सिक्सटीन, सेवनटीन और thirteen upon eighteen, thirty one upon thirty six. इनमें सभी फ्रैक्शन में न्यूमनेटर और डिनोमिनेटर का जो डिफरेंस है वो फाइव आ रहा सभी में। अगर ऐसी पोजीशन बनती है, ऐसी सिचुएशन, सिचुएशन फ्रैक्शन में होती है कि उनके न्यूमनेटर डिनोमिनेटर सभी फ्रैक्शन सेम है डिफरेंस, देखिए यहाँ पर पाँच है, यहाँ भी पाँच है, यहाँ भी पाँच है, यहाँ भी पाँच, यहाँ भी पाँच, तो जिसका न्यूमनेटर सबसे बड़ा होता है वो फ्रैक्शन ही सबसे बड़ी हुआ करती है। इसका मतलब इसमें thirty one upon thirty six सबसे ग्रेटर फ्रैक्शन होगी। यहाँ पर हमको बताना बारह पैंतालीस और का मासा। अब आप इसका मासा दो तरीके से बता सकते हैं, या तो आप इनका मल्टीप्लाई वो फैक्टर करके निकाल लीजिएगा या डिवीजन मेथड से निकाल लीजिएगा, या आप ये देखिएगा मासा का मतलब होता है एक ऐसा नंबर जिसकी टेबल में ये ट्वेल्व, फोर्टी फाइव और सेवेंटी फाइव आने चाहिए। तो क्या सेवन की टेबल में ट्वेल्व आते हैं? नहीं आते, इसका मतलब सेवन इसका एच सी एफ नहीं हो सकता। टू की टेबल में ट्वेल्व आते हैं लेकिन टू की टेबल में फोर्टी फाइव और सेवेंटी फाइव नहीं आते, तो इनका L C M H C F two भी नहीं होगा। अब आ जाइए फोर के पास, फोर की टेबल में ट्वेल्व तो आते हैं लेकिन ये शेष दो नंबर नहीं आते, तो फोर भी नहीं होगा। तो बचा तीसरा ऑप्शन और चौथा ऑप्शन लास्ट थ्री इसका जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति दो किताबें चार सौ दस रुपये में खरीदता है और दोनों को किताबों को समान मूल्य पर बेच देता है, मतलब दोनों किताबों की मतलब इकट्ठी प्राइस दे दी चार सौ दस, लेकिन उसने बेचा तो दोनों को समान कीमत पर ही बेच दिया, लेकिन उसे एक किताब पर पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट हुआ और दूसरी किताब पर दस परसेंट का नुकसान हुआ। तो फिर ये पूछा जा रहा बताइए उसने उन दोनों किताबों को कितने रुपए में बेचा है। तो ये परसेंटेज का क्वेश्चन है, देखते हैं ये कैसे होगा। मान लीजिए किताबें हमारे पास दो हैं, एक ए है और एक बी है, लेकिन दोनों को ही हमने चार सौ दस रुपये में खरीदा था। अगर मान लीजिए किताब ए को हमने एक्स रुपए में खरीदा था तो किताब बी को कितने में खरीदा था, four hundred ten minus x, ये तो बचेंगे। अब देखिएगा इस किताब को हमने फिफ्टीन परसेंट प्रॉफिट पर बेचा है, इसका मतलब x into fifteen percent profit, तो इसका एस पी कितना होगा एक सौ पंद्रह बटे सौ। दूसरी किताब फोर हंड्रेड टेन वाली ये एक्स, इसको हमने टेन परसेंट के लॉस पर बेचा है, दैट इज उसका सी पी कितना होगा ninety upon hundred, both side से हंड्रेड कैंसिल हो जाएंगे। ठीक, अब हमारे पास देखिएगा ये बचा हुआ one hundred fifteen x, cancel भी हो जाएंगे लेकिन नहीं करिए, यहाँ पर हम इनको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा four hundred ten into ninety minus ninety x, ये आकर के इसके साथ एडिशन हो जाएंगे वन हंड्रेड फिफ्टीन के साथ ये नाइन्टी जब एडिशन होंगे आकर के तो जो वैल्यू हो जाएगी इसको दस दीजिए सौ दो सौ यानी दो सौ पाँच एक्स, और हमारे पास इधर बचा four hundred ten into ninety. अब देखिएगा ये दो सौ पाँच से सीधा सीधा ये टू टाइम्स कैंसिल हो रहा है, that is x equal to आ गया वन हंड्रेड एट्टी, यानी एक किताब को हमने बेचा एक सौ अस्सी रुपये में, तो दूसरी किताब कितने रुपए में बेची है, ये किताब को बेचा हमने एक सौ अस्सी रुपये में और बी किताब कितने में बेची चार सौ दस में से आप एक सौ अस्सी कम कर देंगे तो हमारे पास बचेंगे जा करके दो सौ तीस। तो इसका ऑप्शन होगा एक सौ अस्सी और दो सौ तीस। इस प्रकार से इस क्वेश्चन को भी किया जा सकता है। नेक्स्ट है, प्रथम बीस प्राकृतिक संख्याओं का प्राकृतिक विषम संख्याओं का योगफल पूछा गया है। तो आप अगर ट्रेडिशनल मेथड से करेंगे तो इसमें बहुत टाइम लगेगा, जो कि कंपटीशन math competitive mathematics ये नहीं करता कि हमें आप ट्रेडिशनल मेथड या बेसिक मेथड से करिएगा, वो तो केवल एकेडमिक के लिए होता है। तो इस प्रकार से अगर आपसे पूछा जाए जैसे प्रथम पांच विषम संख्याओं का योगफल होगा तो पांच का ही आप स्क्वायर कर दीजिएगा ट्वेंटी फाइव। प्रथम आठ विषम संख्याओं का योगफल होगा सिक्सटी फोर, और यहाँ पूछा गया पहली बीस प्राकृतिक संख्याओं का योगफल, तो आप बीस का स्क्वायर कर दीजिएगा फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड इसका जवाब है। जितनी प्रथम प्राकृतिक संख्याओं विषम प्राकृतिक संख्याओं का योगफल पूछा जाए उसी संख्या का आप स्क्वायर कर दीजिएगा।
इलेवन क्वेश्चन है, जब x power thirteen plus one को जब एक्स माइनस वन से डिवाइड किया जाएगा तो रिमाइंडर क्या आएगा, तो क्या शेष बचेगा। तो हम एक्स माइनस वन को जीरो मान लेंगे। जब एक्स माइनस वन को जीरो लेट करेंगे, जैसे x minus one is equal to sorry x minus one is equal to zero, तो यहाँ से आ गया एक्स इक्वल टू वन। अब एक्स इक्वल टू वन आप इसमें पुट कर दीजिएगा, ये जो यहाँ पर पुट वन पर थर्टीन पावर रहेगी तो वन ही रहेगा, वन प्लस वन टू जवाब आ जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है, यह दो कूट पूरक कोणों में अनुपात। कोट पूरक का मतलब होता है ऐसे दो एंगल जिनका एडिशन 90 डिग्री होता है, यानी कंप्लीट एंगल, और दूसरे होते हैं संपूरक कोण यानी सप्लीमेंट एंगल जिनका एडिशन होता है 180 डिग्री। तो ऐसे दो एंगल जिनका एडिशन 90 डिग्री हो वो कूट पूरक एंगल कहलाते हैं, और यहाँ पर उनका रेशियो टू बाई थ्री का है। तो एंगल हमसे पूछे गए कौन कौन से हैं, तो आप देखिएगा ये पच्चीस और पैंसठ नब्बे हो रहे, लेकिन पहला एंगल दो के रेशियो में नहीं, यानी पहला एंगल जो भी होगा टू से डिविजिबल होगा, तो ट्वेंटी फाइव टू से डिविजिबल नहीं है, तो ऐसा इसका ऑप्शन ए नहीं हो सकता, हम ऑप्शन से देख के कर रहे हैं। दूसरा ये तो एडिशन ही हो रहा है वन एट्टी, तो ये तो हो ही नहीं सकता। ये एडिशन नाइन्टी हो रहा है, क्या टू से ये डिविजिबल है, है ये थ्री से डिविजिबल है, है, और इनका एडिशन वन मतलब हंड्रेड हो रहा तो ये नहीं हो सकता। तो ऑप्शन देख के हम बता सकते हैं इसका ऑप्शन सी सही होगा। या हम इनका एडिशन कर लें दोनों का, two three five, five x को से आप नाइन्टी को डिवाइड कर देंगे तो एक्स की वैल्यू एटीन आ जाएगी, एटीन टू या थर्टी सिक्स, एटीन थ्री या फिफ्टी फोर, ऐसे भी फाइंड किया जा सकता है। आगे कहा गया है कि एक समद्विबाहु त्रिभुज की दो भुजाओं की लंबाई दी गई। समद्विबाहु त्रिभुज से मतलब होता है एक ऐसा त्रिभुज जिसकी कोई दो भुजाएं आपस में इक्वल हों, इस प्रकार से ये भुजा ये भुजा इक्वल है तो ये समद्विबाहु त्रिभुज होगा। समद्विबाहु यानी दो भुजाएं समान। तो यहाँ पर हमसे ये कहा गया है कि कोई समद्विबाहु त्रिभुज है जिसकी दो भुजाओं की लंबाई क्रम से पंद्रह और बाईस है, तो संभावित उसकी परिमाप क्या हो सकती है। मान लीजिएगा कि बराबर वाली भुजाएं पंद्रह पंद्रह है, तो पंद्रह पंद्रह तीस और बाईस बावन हो गई, तो बावन यहाँ से आ रही है। अब मान लीजिएगा बराबर भुजाएं बाईस हैं तो बाईस बाईस चवालीस और पंद्रह, चवालीस और पंद्रह फिफ्टी नाइन जो नाइन हो जाएंगे। तो पहला वाला ऑप्शन ही सही बैठता और कोई मैच नहीं होता है। अगला फिफ्टीन क्वेश्चन इसमें है, वो फोर्टीन क्वेश्चन इसमें ये सॉल्व करना है हमको कि वन हंड्रेड ट्वेल्व अपॉन रूट में वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स है, वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स का स्क्वायर रूट जो होता है वो फोर्टीन होता है और फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स का स्क्वायर रूट ट्वेंटी फोर होता है। तो हम डायरेक्टली इनको लिखेंगे, यहाँ लिख दीजिएगा आप फोर्टीन इंटू यहाँ लिख दीजिएगा ट्वेंटी फोर अपॉन ट्वेल्व है, ये इससे टू टाइम्स कैंसिल हो गया और ये से सेवन टाइम्स, सेवन से ये सिक्सटीन टाइम्स, इसका जवाब हो जाएगा सिक्सटीन, ऑप्शन बी सही होगा। इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन क्या है कि चार सौ पचास का दो बटे पाँच और उसका भी सत्तर परसेंट बहत्तर परसेंट, तो आप इसको डायरेक्ट सॉल्व करके फाइंड।
फोर हंड्रेड फिफ्टी और का से मतलब होता है मल्टीप्लाई यानी टू अपॉन फाइव और इसका भी सेवेंटी परसेंट सेवेंटी टू परसेंट यानी सेवेंटी टू अपॉन हंड्रेड। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो देखिएगा ये एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगी, फाइव टू या टेन, फाइव नाइन या फोर्टी फाइव, मल्टीप्लाई कर देंगे नौ दूनी अठारह, अठारह का मल्टीप्लाई सेवेंटी टू और फाइव टू या टेन, इनका मल्टीप्लाई अठारह किसके साथ करेंगे, अठारह दूनी छत्तीस, कैरी थ्री, अठारह सत्ते को छब्बीस सौ तीन, एक सौ उनतीस बटे दस, जीरो काटेंगे पॉइंट यहाँ लग जाएगा, दैट इज जवाब आ जाएगा one hundred ninety point one hundred twenty nine point six, ये इसका आंसर आ जाएगा। तो इसका ऑप्शन होगा ए सही होगा। तो इस प्रकार से हमने आपको इस क्लास में इस सेट के फिफ्टीन क्वेश्चन करा दिए। अगले क्लास में आपको नेक्स्ट फिफ्टीन क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर, कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं, जिससे दूसरे भी इस जानकारी से लाभान्वित हो सकते हैं। इंतजार करिएगा नेक्स्ट क्लास का। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।